तो चलिए शुरू करते हैं सैंड्विच बनाने के लिए हमें चाहिए चॉप्ट क्युकुम्बर चॉप्ट अनियन और चॉप्ट टोमेटोस पैन में हम लोग 2 टेबल स्पून ओल लेंगे और उसमें सारे वेजिस एड़ करते हैं यहां पर मैंने चॉप्ट अनियन को मैटोस तीनो को आइड़ कर दिया और इसे हम लोग 2 मिनिट तक सौटे करेंगे अगर आप सैंड्विच को थोड़े स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो आप उसमें ग्रीन चिली एड़ कर सकते हैं यहां मैंने एक चॉप्ट ग्रीन चिली एड़ किया है अब हम इसमें सॉल सॉल्ट एड़ करेंगे आप अपने टेस्ट के अकॉरे सॉल्ट एड़ कर सकते है अब हम मेज इसको दो मिनट तक और फ्राइब करेंगे यहां से देख्या हमारे वेजी पिल्कुल रडी हैं यहां मैंने ब्रउन ब्रड यूज़ वर्हन ज्यादा हेल्दि होता है केम पेर वुइड ब्रेड, अब हम ब्रेड के ऊपर वेज़िस इसाइट गरेगे, आप अपने अकॉार्डिंग वेज़िस का कौन्टिटिस इस प्रेड कर सकते हैं, यहां मैंने टू स्पोन वेज़िस अड़ किये हां, अब इसके ऊपर हम दूसरा वेज़िस रखतेंगे, यहां मैं दूसरा सैंड़िच रेडी कर रही हूँ सेम प्रोसेस फॉलो करके मैंने एक ब्रेड का स्लाइस लिया है और उस पे वेजिज स्प्रेड किया है अब मैं इस ब्रेड को दूसरे ब्रेड के स्लाइस से कवर कर दोगी निच बनाने के लिए मैंने यहाँ पर टोस्टर ग्रीज किया है अब हम टोस्टर को अच्छे से ग्रीज कर लेंगे आप बटर या और किसी भी चीज से इसको अच्छे से ग्रीज कर सकते हैं और उसमें ब्रट के स्लाइसे को रख दे यहाँ मैंने दोनों स्लाइस को अच्छे तीन मिनिट के बार टोस्टर को उपन कर लें, यहां पर देखिए हमारे सैंडविच बिल्कुल ग्रिल्ड हो चुकी है, यहां हमारे सैंडविच बिल्कुल रडी है, यह सैंडविच बहुत ही हिल्दी है, क्योंकि हम लोगों ने बहुत ही कम ओल में सैंडविच को बनाया है, म बाबाई